आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, we are given a question here. Let the area of the region x comma y where mod of 2x minus 1 is less than equal y is less than equal mod of x square minus x, okay, where 0 is less than equal x is less than equal 1 be a. Then the value of 6a plus 11 whole square is, is equal to, okay students, तो देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या दे रखा है कि y is greater than equal क्या है यहाँ पर mod of 2x minus 1 है और y is less than equal क्या है अपने पास x square minus x का मॉड है, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपन को क्या निकालना है, देखो यहाँ पर इस दोनों का ग्राफ मैंने ऑलरेडी बिल्ड कर दिया। टू एक्स माइनस वन का मॉड अगर ये x is less than one by two है और x is greater than one by two है तो इस पे दोनों कंडीशन बना दिया। Similarly x square minus x अगर ग्रेटर देन जीरो है तो ये greater than less than zero, तो इस तरह से, ठीक है। आगे देखते हैं अपन, आ, इसमें सबसे पहले इनका इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं। देखो two x minus one is equals to कितना आएगा बच्चों, x square minus of x, ये इस तरह से लिख दिया मैंने। आगे देखते हैं, देखो ये दोनों, ये वाला पॉइंट तो क्या हो जाएगा अपना, ऑब्वियसली वन हो जाएगा। अपन को अल्टीमेटली इन दोनों के कोऑर्डिनेट निकालने, इसका और इसका, ठीक है। तो यहाँ से क्या लिखेंगे, two x minus one is equals to x square minus x, मतलब x square minus x minus two x मतलब minus three x plus one is equal to zero. Okay students, तो देखो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस ऑफ माइनस थ्री मतलब plus three plus minus under root of minus three का होल स्क्वायर कितना होता है nine minus four times of one times of one मतलब four divided by two times of one. तो x की वैल्यू कितनी आती है यहाँ से three plus minus under root of five divided by two. Okay students, यहाँ पर अपन पुट कर सकते हैं, ये वाला पॉइंट तो माइनस वाला होगा, ठीक है, लोअर एंड तो three minus root five divided by two, ये वाला हो जाएगा three plus root five divided by two. ये इस तरह से चीज आ चुकी है। अब देखते हैं आगे, since both curves are symmetric about x equal to y by two, देखो यहाँ पर एक कर्व्स है, ये पूरी तरह से सिमेट्रिक है और एरिया यही तो है अपना, ठीक है, जो अपन को फाइंड करना है। तो मतलब sorry part A equal to, तो अपन को क्या कह सकते हैं कि since since curves are symmetric, okay students, curves are symmetric, okay students, symmetric about x equal to one by two. Okay students, तो यहाँ से अपन क्या कह सकते हैं कि एरिया क्या हो जाएगा अपने पास, वो हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ लिमिट कहाँ से कहाँ तक चलेगी। देखो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम है तो अपन ट्वाइस ही करके एक बार में कैलकुलेट कर लेते हैं, three minus root five by two से वन बाई टू तक, ठीक है। तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं two times of integral three minus root five divided by two से लेकर वन बाई टू, और वो पार्ट क्या आएगा इंटीग्रल का, y one minus y two, ठीक है। तो मतलब ए, ये ये वाला पार्ट तो mod of x square minus x को तो अपन एक्स माइनस एक्स स्क्वायर के फॉर्मेट में लेंगे, ठीक है, माइनस ऑफ, और ये क्या लेंगे अपन टू एक्स माइनस वन का वाला मॉड लेंगे नेगेटिव वाला, तो वन माइनस टू एक्स, ठीक है बच्चों, ये आ गया, और टाइम्स ऑफ डी एक्स। अब इसको देखो सॉल्व करते हैं आगे, तो ए इज इक्वल टू कितना आता है, two times of integral of Three minus under root five divided by two से लेकर वन बाई टू। अब देखो यहाँ पर कितना है, माइनस एक्स स्क्वायर है, फिर उसके बाद यहाँ आता है प्लस टू एक्स और ये प्लस एक्स मतलब प्लस का कितना आ जाता है, थ्री एक्स आ जाता है, ठीक है, और प्लस थ्री एक्स फिर minus one and times of d x. देखो यहाँ पे अपन क्या करेंगे बच्चों, इसका integral a is equals to आता है टू टाइम्स ऑफ, ठीक है, तो सॉरी आ, इसको लिखेंगे अपन, देखो two times of integral of minus x square को जाएगा minus x cube by three plus three x का कितना जाएगा three x square by two minus one का हो जाएगा माइनस एक्स, और लिमिट वही अपनी three minus root five divided by two से लेकर वन डिवाइडेड बाई टू तक। ओके, अब देखते हैं इसके अंदर एक्स को मैं कॉमन ले सकता हूँ इसी कैलकुलेशन के लिए, तो देखो टू एक्स बन जाता है और यहाँ पर ही क्या बनेगा minus x square by three plus three x by two minus one, वही limit three minus root five divided by two से लेकर वन डिवाइडेड बाई टू तक। ओके, अब देखो इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, a is equals to two times of, यहाँ पर बात करते हैं upper limit minus lower limit, तो one by two minus of three minus root five है तो माइनस थ्री है ना, और या फिर इसको डायरेक्ट एलसीएम करके लिख लेते हैं minus three plus root five आ जाएगा, ठीक है, ये तो माइनस का हो जाएगा, ये पॉजिटिव का हो जाएगा, ये इस तरह से आ गया टाइम्स। अब यहाँ पर बात करते हैं देखो माइनस ऑफ है ना, माइनस वन बाई थ्री अपना है ही है, फिर एक्स स्क्वायर मतलब वन बाई टू का होल स्क्वायर कितना हो जाता है बच्चों, ये वन बाई फोर हो जाएगा, फिर माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर मतलब थ्री माइनस रूट फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है, तो मैं लिख सकता हूँ थ्री माइनस रूट फाइव का whole square divided by two का स्क्वायर कितना होता है, डायरेक्ट लिख सकते हैं फोर हो जाता है, प्लस थ्री बाई टू मैंने बाहर निकाल लिया एक तरह से, और एक्स की जगह पर क्या लिखेंगे अपन अब, one by two minus three minus root five, okay, and divided by two, ये इस तरह से लिख दिया मैंने। आगे देखते हैं माइनस वन तो अपना है ही है, तो इसको कैलकुलेट करते हैं अब, तो ए इज इक्वल्स टू देखो कितना आता है, टू टाइम्स ऑफ ये आता है रूट फाइव, फिर वन माइनस थ्री मतलब minus two divided by two, फिर उसके बाद आ जाता है क्या, देखो आ, ये आ जाता है अपने पास क्या minus one by three times of, देखो एलसीएम लेंगे अपन तो क्या बनेगा एलसीएम पे फोर बनता है, ऊपर क्या आता है वन माइनस ऑफ, ये ये थ्री माइनस रूट फाइव का होल स्क्वायर किस तरह से होगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, फिर उसके बाद रूट फाइव का होल स्क्वायर कितना होता है फाइव होता है ना, तो यहाँ पर माइनस साइन है तो वही माइनस फाइव। अब देखो टू ए बी तो two times of three times of root five मतलब सिक्स रूट फाइव लेकिन नेगेटिव का, तो लेकिन नेगेटिव नेगेटिव में पॉजिटिव हो जाएगा, plus six under root five ये आ जाता है, plus three by two times of, यहाँ पर देखो एलसीएम लेंगे ना टू, तो क्या बनेगा अपना one minus three minus two और माइनस माइनस प्लस मतलब root five minus two, similarly इसकी तरह फर्स्ट पार्ट की तरह, ठीक है, और ये माइनस वन है ही अपने पास। आगे देखते हैं अपन, तो ए इज इक्वल्स टू बच्चों कितना आता है यहाँ से, अगर इसको सॉल्व करूँ तो देखो यहाँ से टू से मेरा टू डायरेक्ट कैंसिल आउट हो जाता है, फिर रूट फाइव माइनस टू। ओके, तो यहाँ लिखते हैं पहले तो रूट फाइव माइनस टू, और यहाँ पर कितना आएगा देखो ये six root five one minus nine कितना होता है, वन माइनस नाइन मतलब माइनस एट, माइनस एट और माइनस फाइव मतलब माइनस थर्टीन, ठीक है। तो देखो माइनस थर्टीन और ये माइनस आगे से है ना, तो माइनस माइनस प्लस तो थर्टीन, और ये कितना आता है माइनस का सिक्स अंडर रूट फाइव, ठीक है, और डिवाइडेड बाई फोर, ये इस तरह से आ जाती है टर्म, और, और नीचे थ्री भी है तो डिवाइडेड बाई फोर थ्री या ट्वेल्व लिख सकते हैं अपन डायरेक्टली, ठीक है बच्चों। तो मैंने लिख दिया इसको ट्वेल्व, वापस चेक कर सकते हैं वन माइनस नाइन मतलब माइनस एट, माइनस फाइव मतलब माइनस थर्टीन, तो माइनस माइनस प्लस तो थर्टीन प्लस का हो गया, root six root five plus का था तो ये माइनस का हो जाएगा, और फोर थ्री जा ट्वेल्व। आगे देखते हैं देखो यहाँ पर प्लस इसका एलसीएम लेंगे टू टू जा फोर, ओके, और ये कितना आएगा बच्चों यहाँ से three under root five minus यहाँ पर कितना आएगा थ्री टू जा सिक्स और फिर माइनस वन, ये आ चुका है इस तरह से। अब मेरे को क्या निकालना, ए इज इक्वल्स टू यहाँ से रूट फाइव माइनस टू, ये तो है ही अपने पास, यहाँ पर अपन एलसीएम लेंगे तो देखो एलसीएम क्या आएगा बच्चों, एलसीएम आएगा पूरा की पूरा ट्वेल्व, तो यहाँ पर thirteen minus six root five plus four three जा ट्वेल्व, तो यहाँ पर इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, तो nine root five minus six three जा, ये कितना होता है सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है, फिर माइनस ट्वेल्व। तो देखो ए इज इक्वल्स टू कितना होता है अपने पास रूट फाइव माइनस टू और टाइम्स ऑफ ये कितना आता है देखो थर्टीन में से ट्वेल्व जाएँगे बच्चों तो वन बचेगा, वन माइनस एटीन मतलब वन, सॉरी थर्टीन में से ट्वेल्व जाएँगे तो वन और वन माइनस एटीन मतलब माइनस का सेवनटीन, और यहाँ देखो nine root five minus six root five मतलब थ्री अंडर रूट फाइव, ये इस तरह से आ चुकी टर्म्स। अब देखते हैं आगे अपन को निकालना, अब अपन पहले एक काम करते हैं सिक्स ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो देखो सिक्स ए कितना हो जाएगा यहाँ से root five minus two times three root five minus seventeen, okay, and divided by two, ये सिक्स ए की वैल्यू आ जाती है तो six A is equals to यहाँ से देखते हैं देखो आ, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री और रूट फाइव रूट फाइव कितना होता है फाइव होता है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिर माइनस थ्री टू जा सिक्स तो सिक्स रूट फाइव, फिर माइनस ये कितना आएगा बच्चों seventeen under root five, okay, और उसके बाद कितना आएगा minus minus plus seventeen two जा थर्टी फोर डिवाइडेड बाई टू, ये आ गया। तो सिक्स ए की वैल्यू आ जाती है अपने पास एट द एंड फिफ्टीन और थर्टी फोर मतलब फोर्टी नाइन, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ क्या, आ, ये देखो फिफ्टीन और थर्टी फोर आता है अपना फोर्टी नाइन, फिर माइनस सेवनटीन और सिक्स कितना होता है, कितना होता है बच्चों सेवनटीन और सिक्स हो जाता है अपना ट्वेंटी थ्री और ये under root five and divided by two, ये तो आ गया सिक्स ए की वैल्यू। अब मैं बात करता हूँ सिक्स ए प्लस इलेवन की, ठीक है, यही तो पूछा था सिक्स ए प्लस इलेवन, तो इसका मतलब कितना हो जाता है Forty nine minus twenty three under root five divided by two plus eleven, मतलब forty nine minus twenty three under root five plus eleven two जो ट्वेंटी टू डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो ये आ जाता है अपने पास क्या, 6A+11 की वैल्यू आ जाती है बच्चों। 49 में अगर 22 जोड़ेंगे तो fifty, fifty, fifty plus twenty one मतलब 71, और ये minus twenty three under root five divided by two. ये तो आ गई 6A+11 की वैल्यू। अपन को अल्टीमेटली इसका होल स्क्वायर करना है, तो 6A+11 का whole square is equal to, देखो यहाँ से कितना आएगा बच्चों, आ, ये 71 minus twenty three under root five और डिवाइडेड बाई टू और इस पूरी टर्म का होल स्क्वायर, ठीक है। तो देखो ए, ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B से सॉल्व करेंगे ना, तो यहाँ से अपन क्या कह सकते हैं, देखो 71 है ना, तो 71 का होल स्क्वायर कितना होता है बच्चों, वो हो जाता है अपने पास 5041 plus twenty three root two, twenty three root five का होल स्क्वायर करेंगे तो twenty three times twenty three times root five का होल स्क्वायर मतलब 5, तो इसको 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है 2645 माइनस, अब यहाँ पर देखो टू ए बी होता है ना, तो two times of seventy one times of twenty three root five मतलब ये आ जाता है thirty two hundred sixty six, root five and divided by two two जा फोर, ठीक है। तो मतलब ये आ जाता है अपने पास क्या, 5041 प्लस 2645 मतलब 7686 minus thirty two hundred sixty six root five divided by four. Okay students, ये आ जाता है अपने पास। तो अपन क्या कहेंगे एट द एंड, यही क्या हो जाएगा अपना final answer of this question. That's all, thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE MAINS और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।